आज राहूल गांधी के बयान पर हंगावा हुआ इसके बाद राहूल गांधी ने कहा कि कॉंग्रेस सांसद मनिकन टैगोर बेल में जरूर गए थे कैमरा देख सकते हैं उनके उपर उल्टा हमला हुआ है राहूल ने केंद्रे मंत्री हर्श्वर्धन पर निशाना साथते हुए कहा कि वे मेरे सवाल का जवाब देने के बज़ाए दूसरी बात कर रहे थे राहूल गांधी ने कहा कि मैंने वाइनाज में मेडिकल कॉलेज का सवाल किया था उस पर जवाब देने के बज़ाए वे मैंने जो बाहर बोला था उस पर बात करने लगे हर्श्वधन को दूसरा मुद्दा उठाने का निर्देश था लोग सभा में शुकरवार को एक सवाल का जवाब देते हुए केंद्रे मंत्री हर्श वर्धन राहुल गांदी के डंडे मार बयान का जिक्र किया और आलुश ना करने लगे जिसके बाद स्पीकर ओम बिल्ला ने उन्हें रोकने की कोशिश की इस बीच कॉंग्रेस सांसद मानिकम टैगोर हर्श वर्धन की सीथ पर पहुँद गया और दोनों के वीच बहश शुरू हो गई वही बीजेपी सांसद बेल में आ गए और कॉंग्रेस सांसद मानिकम टैगोर को पकड़ लिया और धका मुखी शुरू हो गई इसके बाद इसपीकर ओम बिल्डा ने सदन की कारवाई को इस्तवित कर दिया हंगामे के बाद हर्श वर्धन ने कहा मुझा अश्चर है कि राहूल गांधी के पिता खुद देश के प्रधान मंद्री थे तो ऐसी टिपड़ी वो कैसे कर सकते हैं लोग पीम को डंडों से प अश्चर देश का इस देश का युवा, ने अरेंद्र मोदी को डंडे मार मार के देश के माहर दख देए सब्सक्वाइब अरेंद्री एंडों से झाले काव अश्चर प्रधान मनद्री थे स्टेश आपार्ड़ी थे मुझा तर्फ देश सब्सक्र देश के ऐसे अर्ट व्योग थे वुवजी थे विपक्र देश का कर देश कर समाने पाज़ाईब यहांग कि विड़ाई इन पियम मोदी ने कहा अब इस धर्ती पर किसी भी मां के बेटे बेटी का किसी भी बहन के भाई का किसी भी भाई की बहन का खुन नहीं गिरेगा हिंसा नहीं होगी अब केंदर सरकार असं सरकार और बोडो आंदोलन से जुड़े संगठनों ने जिस एतिहासिक फैसले पर सहमती जताई है जिस पर साइन किया है उसके बाद अब कोई मांग नहीं बची है और अब विकास की पहली और आखरी प्राथमिकता है पियम मोदी ने कहा सरकार का प्रयास है कि असं अकाड की धारा छे को भी जल से जल लागू किया जाए मैं असं के लोगों को आश्वस्त करता हूँ कि इस मामलेव से जुड़ी कमेटी के रिपोर्ट आने के बाद केंदर सरकार और तफ्तरित गती से कारवाई करेगी इसी द अध्य दन्दे गिर जाए उसको कुछ नहीं होता इस धरति पर किसी भी मा के बेटेका कि इसी मा की बेटी का किसी भी बेहन के भाई का किसी भी भाई की बहन का खुन नहीं गिरेगा इस हिससाद नहीं होगी आज मुझे वो माताएं भी आशिरवाद दे रही है वो बहने भी मुझे आशिरवाद दे रही है जिनका बेटा जंगलों में कंदे पर बंदुग उठा के भटकता रहता था पीम मोदी ने कहा आज जब बोडो छेत्र में नई उमुईदों, नए सपनों, नए होसलों का संचार हुआ है तो आप सभी की जिमेदारी और बढ़ गई है मुझे पूरा विश्वास है कि बोडो टेरिटोरियल काउंसिल अब यहां के हर समाज को साथ लेकर विकास का एक नया मॉडल विक्सित करेगी इसमें आसाम भी सशक्त होगा और एक भारत, शेष्ट भारत की भागना भी और मश्बूत होगी SBI ने लगाता नौमे वित्वर्ष 2019 दीज के लिए मार्जिनल कॉस्ट आफ लेंडिंग रेट में कटोथी की घोशना की है बैंक ने MCLR में 5 BPS की कमी का एलान किया है अब यदर 7.90 प्रतीशत से घट कर 7.85 प्रतीशत सालाना हो गई है नई दरे 10 फरवरी से लागू होंगी इससे ग्रहाकों को फाइदा होगा क्योंकि वे अब सस्ती दर पर होम लोन और आटो लोन ले सकेंगे गौरतलव है कि गुरुवार को भारतीय रिजर्व बैंक RBI ने रपरोट में कोई बदला नहीं करने की घोशना की है रपोरीट 5.15 फीसिदी पर बना हुआ है फिर भी SBI ने MCLR में कटोती की है बैंक ने 46 दिनों से 189 दिनों में मैच्योर होने वाली FD के लिए ब्याजदर में 50 बेसिस पॉइंट की कटोती की है अब इन जमाओं पर 5 प्रतिशत की ब्याजदर मिलेगी 180 दिनों से लेकर 210 दिनों तक और 211 दिनों से एक वर्ष से कम समय में मैच्योर होने वाली FD के लिए अब 5.15 प्रतिशत की ब्याजदर देगा बुखमंतरी भूपेश बगेल ने कहा कि नगरी निकाय और पंचाय चुनाव से साफ हुआ है कि जनता सरकार के एक साल के कारकाल से खुश है पंचाय चुनाव में मुझे संतोश है कि बस्तर जैसे लाके में नक्सलियों की कोई गती विदिया नहीं हुई शांती पूर चुनाव के लिए चुनाव अधिकारियों को मेरी तरफ से बढ़ाई बस्तर में जहां उम्मीदवार खाड़े नहीं होते थे वह चुनाव कराये गया उम्मीदवारों को नक्सलियों धंकी मिलती थी लेकिन इस चुनाव में कोई मामला सामने नहीं आया देखी एक इस बात का मुझे संतोस है कि नगरी निकाय चुनाव में और पंचायती राज चुनाव में एक भी नक्सलियों घटना नहीं हुई जब की रिकार्ड है कि पिछले जब चुनाव हुआ तो असी घटना ही थी आइस समय बिलकुर कोई घटना नहीं घटी बलकि उन पंचायतों में भी चुनाव हुए जिन में नक्सली के धंकी के चलते कोई फार्म नहीं भरते थे या जिन कोई फार्म भर दिया तो उसे नक्सली उठाग ले जाते थे लेकिन इस समय चुनाव में किसी प्रकार के कोई घटना नहीं हुई मैं सभी को बढ़ाई देता हूँ निता प्रतिबख्ष धरमलाल कौशिक के सरकारी सरक्षण में सीमेंट के दामों को बढ़ाय जाने के बयान पर सीम बगिल ने पलट वार किया उन्होंने कहा कि निता प्रतिबख्ष तही कह रहे हैं दरसल कें सरकार के संग्रक्षण में सीमेंट के दाम बढ़ाय जा रहे है क्योंकि सीमेंट का दाम बढ़ाया जाना केंद सरकार के उपर नर्वर होता है संग पुर्मुक मोहन भागवत की बैठक में भाजपा नीताओं के शामिल होने पर बगेल ने का कि देश के राईनीतिक दनों के कई अनुशांगिक संगठन होते हैं लेकिन यहां उलता है राष्टी स्वयम सिवक संग का अनुशांगिक संगठन भाजपा बन गई है वहां से जो नर्देश मिलता है उसे पालन किया जाता है उनके राईनीतिक चेहरा है यह वो जो कहते हैं वो करते हैं 76 में SDM और उनकी दफ्तर पर हमले के मामले का पुलिस ने खुलासा कर दिया पुलिस ने बताया कि कई आउडियो सुनने के बाद घटना का परदाफाश किया गया है कंट्रोल उन में पुलिस ने कुछ आउडियो पत्रकारों को भी सुनवाए इस साज़िश में करशना विश्विद्याले के डिरेक्टर पुश्पिन गौतम उन से जुड़े राजू और राजिन बंदिला और भाजपा जिला अलसंख्यक मोर्चे के अध्यक्ष जाविद अक्तर भी शामिल थे पुलिस ने एस्डियम साइद पांच आरूपियों को गरफतार किया है एस्पी जैराज कुबिर ने बताया कि जांच में पाया गया परयाप्त साज प्राप्त होने पर एस्डियम सरी एनल्स अक्वाली को भी इस प्रक्रण में गबतार किया गया है और उनको भी सीख मैलाय प्रेश किया गया है इस मामले में आरूपियों के खिलाब कई धाराओं में मुकदमा दर्ज किया गया था इसके अलावा साज उनक संपत्ती निवाराण अदीनियम की धारा 3, 120B, 193, 182, 211, IPC, 25, 27, ARPS X का मुकदमा भी दर्ज किया गया पुलिस ने पुश्पेन सिंग गौतम, जावेद अक्तर, राजी उर्फ राजियन सिंग, आमेश सिंग परमार, अरजुन शीवासकव को गरफतार किया पुश्पेन गौतम ने बताया कि SDM अनिल सबकाले की छटपूर पदस्तापना के बाद अब तक वा 15 लाख रुपए दे चुका है खुलासा में चौकाने वाले नाम सामने आए है SDM दफ्तर में और किसी ने नहीं बलकि SDM अनिल सबकाले नहीं प्राइवेट निर्माणा धीन यूनिवरस्टी के संचालक को फटाने के लिए उन्होंने कृश्पेन यूनिवरस्टी के चेर्मेन पुश्पेन सिंग गौतम के साथ साजिश रस्ती थी जिसमें स्वेम हमलावरों को बुलाकर SDM ने ब्रीफ किया था और किस तरह उनकी मौझूदगी में हमला करना है और फिर फाइरिंग किस जगे करना है इस सब की प्लानिंग करश्पेन यूनिवरस्टी के चेर्मेन और SDM ने मिलकर की थी इस मामले में SDM की गरस्तारी के बाद संभाय आयुद ने उन्हें निलम्बित कर दिया है बाद तारिक को SDM कराला में जो तोड़ खोड़ हुई थी और SDM के लिखे ताविदन पर खाना कोटवाली में जो एफाइर हुई थी उस्ट के अमसंदान के लिए बारा सबस्टी टीम क्रटित की गई थी जिसमें डी साइस पी मुकिया के तोर पे थे और अमसंदान पर ये पाया गया कि ये पूरी तरह से SDM जो सबकाले थे इन्हों ने पूरी जोजना बना करके सडेंतर रच करके इस गटना को अन्याम दिलवाया है पूर मंदरी बीजेपी नीता नरुता मिशा ने कमना सरकार द्वारा उद्योफपती अनिल अमभानी को 450 करोड रुपए चुकाने में राज सरकार दोरा दी गई गई मौलत पर कहा कि मदर्पर्देश में कमना सरकार का स्पेशल पैकेज चल रहा है लूट सके तो लूट कमनाद की चुट परदेश की उद्विण नीती उद्विण पतियों की सवलियस से तैह हो रही है किसानों की कर्ज माफी के लिए पैसे नहीं है कन्यादान की राशी के लिए पैसे नहीं है लेकिन आम जंता का पैसा इस तरह बरबाद कि जा रहा है कार्परेट कर्चर पूरे मद्वपर्देश में लागू है और गरीब का जीना म Animation कर दिया गया है जो कोशिस मद्यप्रदेश के खाजाने से हो रही है बहुत चिंता का विसा है एक तरफ तो कहते हैं खाजाना खाली है और दूसरी तरफ उद्द्योग नीती उद्द्योग पतियों के हिसाब से चल रही है पैसा गरीबों का है किसानों का पैसा किसानों को कर्ज माफी में नहीं दिया जा रहा है कन्यादान योजना में 51,000 रुपया कहा वो कन्यादान योजना की उन बेटियों के बच्चे हो गए और उन बेटियों को बेटी के लाड़नी लक्ष्मी का लाब मिल गया लेकिन बिरोजगार नौजबान को आज तक एक धेला नहीं मिला इस मद्देपरदेश के अंदर लेकिन अन्यम्मानी को साड़े चारतो करोर की छोट आईफा अवार्ड में साथ सो करोर की मद्देपरदेश के इन और में आईटी अवार्ड चालू कर दिया हीरो एरो इनका आकिस जा किसानों का कहना है कि तमाम आंदोलनों प्रडेक्शनों के बाद शासन ने दो दिन तीस और 31 जनवरी को समय बढ़ा कर धान की खरीदी कराई परंतु रीवा जिले के पांच खरीदी केंद्रों रिमारी परसिया रायपुर चाक अत्रेला चाक दो एवं मिसर गाउं के पंज सरकार की निम्ट खुल जाएगी और धान खरीदेगी इतना पीणी थो चुके हैं हम लोग इतना मजबूर हो चुके हैं हम लोग कि दुख वसियेकार उठाना पर रहा है हम लोगों को आज 20 तारीक से हर दीन आके बैठे हैं ना घर का काम कर रहे हैं ना कुछ कर रहे हैं बस हमारा लोगों का रोजगार तूट गया तो अभी उससे दुखी हो गए हैं और यदि आगे कुछ नहीं हो पाएगा तो हम लोग आत्मदाह करने के लिए अब मजबूर हैं समस्या तो ये पूँचिये नहीं कि कितनी है जितनी सारी समस्या थी सभी हम लोगों के उपर आ चुक वज़े से किसान परशान है परशासन ने किसानों की पीड़ा के परती अभी तक कोई सकार अपनक पहल नहीं किये जहां नीताओं के आंदोलन परशासन द्वारा ज्यादा तर खरीद केंद्रों का समय दो दिन बढ़ा कर दान खरीदी गई वहीं रिमारी साहित पांच किसा कि जाने के लिए किछानों के साथ अमेरा अशन पर बैठ गए हैं हमारे साथ जो वरिश्ठ समा से हैं मै यह पूरी बात इन से बात करते हैं सर यह जो अंसना आप बैठे हैं तो इन सब बातों को ले करके आपने कैसे पहले तैयारी कि आप अपनी आवाज सासन तक पहुंचाए या नहीं वहां से क्या स्वासन मिला पहले जब खरीदी बंद होई तो उम्मीद थी कि सरकार खरीदी गी हम किसानों की पीड़ा को महसूस करेगी सबसे पहले पोर्टल बंद हुए तो तब तक तो आधे से अधी किसानों की दान बची हुई थी कि मतलब आधे किसान भी नहीं बेच पाय थे अपनी दान यहां किमार और बार्दाने की समस्य तो सरकार की जानकारी में थी ऐसा कुछ हुआ नहीं और जो दीर दिन का शमय का बढ़ाया गया उसमें इन पांच खरीदी के इंद्रों को छोड़ दिया गया जिसमें रिमारी भी सामिल है हमें फिर भी उम्मीद थी कि एक दो दिन में आगे बढ़ा दिया जाएगा ऐसा ना होने पर हमने तहसीलदार जबा और एस डियम जबा त्यंसर के माध्यम से सासन प्रसासन को सूचना दिया कि हम पीडित किसान हैं हमारी धान खरीदी जाए लेकिन किसानों की आब आज नहीं सुनी गई और उसी ग्यापन के वरिपालन में और उसी पीड़ा को लेकर के उन किसानों के मैं आज से आमरण अंसन कबरत लेकर के बैठा हूँ किस तरह से सहीयोग मिल रहा है किसानों का किसान पीडित हैं वह अपनी पीड़ा से नाउमीद हो रहे हैं सरकार के इस प्रतिया से उनका हमें पूरी तरह से सहयोग मिल रहा है अंचन पर बैठने से पहले एसडियम त्योंसर एमपी बरार वा तैसी लार जवार जवार सिंग को एक ग्यापन सौपा गया जिसमें लिखा गया है कि यहां के किसानों की धान आज भी घरीदी केंदों में पड़ी हुई है किसान राद बर भूके प्यासे और ठंड में धान की रखवाली करने को मजबूर हो रहे हैं तथा परशासन दौरा किसानों के साथ सौतेला वेवार किये जा रहा है जिससे किसानों में कमलना सरकार के प्रती आखरोश है भूत होते हैं ऐसा कई लोगों ने सुना होगा लेकिन भूतों की असलियत क्या है ये कोई नहीं जानता फिर भी जब बात भूतों की आती है तो जहन में एक अजीब सा खौफ पैदा हो जाता है और जहां पर भूतों के होने की बात कही जाती है वहां लोग आने जाने से कत्रा में लगते हैं रिवा में सोशल मीडिया पर इस तरह के कुछ चित्रे वाइरल हुए और बताने की कोशिश की गई लगता ही के रिवा के सेंजए-गान्डी अस्पताल की पारकिंग में भूतों का डिरा है जो रात की अंदिरे में सक्री हो जाते हैं इसके बास सोशल मीडिया में वाइरल एक वीडियो ने लोगों को डरा धिया दरहसल वीडियों में कुछ इस तरह दिखाया गया था कि संजे गांधी अस्पताल के पारकिंग में एक सीड़ी अपने हाफ चल रही है इस तरह के फोटो और वीडियो की तहकीकात करने के लिए हमारी टीम संजे गांधी अस्पताल के पारकिंग में पहुंची वहां का गंबीता से मौइना करने के बाद ये तो तैय हो गया था कि अस्पताल में खौब पैदा करने के लिए कोई शरारती तत्व सक्री है क्योंकि जो वीडियो और फोटो वाइरल किये गए वो अस्पताल की पारकिंगे है ही नहीं वो उससे मैचे नहीं करते हैं इन दोनों तस्वीरों को एक साथ देखें तो अपने आप इस पस्ट हो जाता है ये लोगों को डराने की एक साज़िश है या फिर कोई मजा कर रहा है अस्पताल परिसर में काम करने वालों और स्कूर्टी स्टाफ में भी इसे कोरी अफ़ा बताया यहां पर हमारे को दो साल धाई साल हो गया काम करते हुए हर दिखा मेरी गाड रहती है यहां पर कोई हमें आद तक कोई भूत नहीं यह सब अफ़वा है यह वीडियो भी आँका नहीं है यह कहीं से करके जनता को डराया जा रहे हैं यहां पर कोई भूत हो गारा कहीं भी नहीं है अब आद तक हमारे को हमारी हर जागाड लगी अगर होता तो हमारे गाड को मिलता आद तक हमें ऐसा कोई कम्प्लेन नहीं नहीं कोई भूत मिला ना कोई भूत यहां पर आये दोर में ऐसी किसी कलर की पुताई नहीं है जो वीडियो में दिखाई दे रही है। जाहर है रीवा अस्पताल को लेकर किसी ने कहीं और का वीडियो सिर्फ लोगों को डराने के लिए वाइरल किया है। इस अफ़ाने मरीजों और उनके परजनों के नीद जरूर उड़ा दी थी। क्योंकि संजय गांदी अस्पताल दीवा जिली का सबसे बड़ा और मुख्य अस्पताल है। और यहां लगाता लोगों का आना जाना बना रहता है। भुपाल के स्टेट मुजियम सभागार में ब्लाइंडर गुरूप द्वारा दर्शन फिस्ट कारकरम का आईजन किया गया। इस मौके पर ब्लाइंडर गुरूप के द्वारा सोलो और गुरूप निर्थ की प्रस्तियां दी गए। कारकरम में राइस्थानी पंजाबी औ बॉलिविड गानों पर शानदार प्रस्तिया दी गए। आईजन में जहां छोटे छोटे बच्चों ने दर्शकों का मनमुगा वहीं बड़ो नवी गायन के स्ट्राथ शानदार डांस प्रस्तिया। किया। इस मौकी पर मुख्य आतिति के तौर पर मुगावरी के विधायक बरजेंद जादव जगत पाठक पत्रगा की संपाजक विजिया पाठक डखन में उसकी संपाजक शेफाली गुपता मौजूद रही। इस दोरां सभी मुख्य आतितियों का सम्मान किया गया। आतितियों ने कहा डांस और संगीत कई बीमारियों वर समस्याओं का निदान आसानी से कर देते हैं। और निर्ट संगीत किसी को भी ताजकी से भर सकते हैं। आज अशिश शल्मान जिस मुकाम पे पहुचे हैं। वो बहुत छोटे जगे से आएंगे और उचाई पे पहुचे है। मैं चाहते हूँ कि उनका नाम तुने रश्टे सतर पे होए। और अभी इधाय के साथ मेहें आलपरावा होने बादा है। कम सकम कमल नाज जी मुक्षि मर्शी जी ये करें कि स्थानी एंडिताओं को भीज भीज में थोड़ा थोड़ा जगे दे। ताकि दुनिया भी नाम और उनको आके पुछाया है। आशिश बहुत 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 हैं। आशिश बहुत बहुत हैं। कारकरम में प्रफार्म करने आए बच्चों को पुर्षकार दिये गए। आतितियों ने इस आयजन और प्रतिवियोंगियों के हुनर की जम कर तारिफ की। आशिश बहुत है। इस ब्लाइंडर गंज डांस म्यूजिक एक्टिंग का बारबा बर्सगाट है। जहां पर हम ब्लाइंडर गंज जो है गरी बच्चों के लिए सिक्षा देता है डांस और एक्टिंग का। इसके साथ साथ कुछ अच्छे करके बड़े गड़े लोग भी सीखते हैं। तो हम सभी को सिख्षा देते हैं और यह हमारा बार्सिक महुत सब है। जहां पर हमारा उद्देश सी है कि जादा से जादा बच्चों को हम स्टेज दे पाएं। उनको सर्टिपिकेट और मॉमेंटो देकर उनको एवार्ट कर पाएं। जिससे उनका प्रोच साहन बड़े हैजिटेशन का दम हो। मैं उनको सर्टिपम को बलाई देना चाहता हूं। एक कारिकरम बहुत अच्छा लगा मुझे। यह आप पर कर छोटे भी बड़े भी सब लोगों की प्रुस्तति हैं जो मैंने देगी। बहुत ही संदर प्रुस्तति। और हम भी सोचते हैं कि खाली समय में अगर लोग हमारी जो जिन्दिगी है एक दोर धूब की जिन्दिगी है। इस में समय बहुत कम मिल पाता है। लेकिन ऐसा अगर हमको कही समय मिलें नाज करने का या गाना गाने का तो बहुत अच्छी बात है और होना चाहिए। इस दोरान सबसे पहले का लोकार्पन किया गया वेपसाइट के संचारा का आशी शर्मा ने बता है कि वेक्ती के जीवन में सबसे ज़्यदा मुल स्वास्त शरीर का होता है। कायरा वेफ्राइट पर मौझूदा अंठान बे प्रक्रियाओं के बारे में उन्होंने विस्तार से बताया सिंग्रॉली में हुई बोई मौसम बारिश ने सरकारी दावों की पोल खोल दी है खुले आस्मान तले रखा हुआ तक्रीबन डेड़ लाख टन से ज्यादा धान भीगने से खराब होने की आशंका है जिससे सरकार को लाखों का नुकसान होगा बीते 15 दिनों में भी जिले के 32 सुसाइटियों में अधिकांश जगां खुले आस्मान के नीचे धान डंप है और नीजी परिवहन करता ठेकेदार की मरमानी और फरकारी अफसरों की नाफरमानी से अभी तक धान उठाया नहीं गया है अब वही बेमौसम बारेश से धान सडने की कगार पर है कमिशन से जो पैसा बचता है फिर यहां आखि फिर हम एक हपते मरें तब पैसा मिल पाता है बीजबीज जार रुपे मेरा तो सड़े साथ लाग का धान देचा है एक हजार चवालिस बोरी तो बीजबीज जार रुपे लेंगे तीन मेरे हमको लेने पो लग जाएगा जिने के जिमिदार अब बहाने बाजी करके से पल्ला जाड रहे हैं मगर किसानों को दो महा के बाद भी धान का पेमिन्ट नहीं हो रहा है जिससे उनकी आगे की खेती बाड़ी पिछड रही है यही नहीं जिला सहकारी बैंकों की किसान चक्कर काट रहा है मगर अफसर अपने ही हिसाब से चल रहे हैं एक वज़ा ये भी है कि जब तक किसानों की धान सोसाइटी से गोदाम को नहीं पहुचेगी तब तक भुकतान नहीं हो सकता है साथ ही जिनके भुकतान आए हैं उन्हें भी मनमाने तरीके से जहां पचास हजार की जरुवत है वहां पाच हजार दे रहे हैं इससे किसानों में काफी आकरोश है अगरी का पुर्दवालों का गोदाम ना होने के बज़े से लेट बता रहे हैं कि जब गोदाम उठेगा आपके छेते में सब कितना भी सुसाइटियों में माल पड़ा हुआ है पड़ा है रामगर में पड़ा है मजवदिम पड़ा है तिने समयती में वाकी सबस्क्राइब तरफ से तो ब्यवस्ता की गए ठकने के लिए अब तिर्पाल उस पार से ठका गया है अब बरसात हुई है तो बचाव किया गया है जो नीचे से भीजी हो भीज रही होगी बरस बवस्ता वह है उसकी ब्यवस्ता करके खरीद करके रखें तो उनके एक आउंट में जिनका आ गया है क्रमसा पेमेंट हो रहा है और कैस जैसा आता जाता है उस हिसाफ से अग लोग अपने डिश्टिबूर्स करते हैं एक साथ तो नहीं दे पा रहे हैं इसमें जिला में 75,000 बेट्रिटर की धान खरीदी हो चुका है उसमें पेमेंट ट्रांसपोर्ट होके एकसेप्टेंस रोट जारी होने काधा पर होती है अभी भंडारण की दिकती है लेकिन हमने कई सारे ऐसा गोड़ों और बन चीनित करने जहां पर बंडारण के लिए प्रवस्ता किया गया ज दर जो चबूतर है उसको रिपेरिक की काम स्टार्ट हो चुका है तीन-चार दिन में सबका परिवानों के वह सित भणवर्ण हो जाएगी उम्मीद है कि पाक साथ दिनों में जो बच्चा हुबा के सानगों को भी बुटकार हो जाईगा पाड़ेंगा गाउं में बेगा के उसे गाईल है जिनका दजदी की एस्पटाल में इलाज किया गया बेगा परिवार की हालत गंबिर देखकर उन्ने जिला इस्पटाल में रेफर कर दिया गया इस حम्म्ने में युवती ललिता नरेटी की मौत हुई बेगा चेतू-राम नरेटी और युवती सोमा नरेटी घ बिवेश ना कर रही है। दिगोड़ा में एक युवकी संदिक्त परस्यूति में हुई मौत का मामला परशासन के गले की हड़ी बन गया। मरतक खुनी केवट के परजनों का आरोप है कि उसकी हत्या की गई है जिससे परशासन दुरगटना का रूप दे रहा है। इम्रा आवास का पैसा देने के बहाने मरतक के परजनों को बुलाया और अस्पताल चौकी में रिपोर्ट के आधार पर आनन फानन में खुनी केवट का पोस्मार्टम करवा दिया गया। इस मामने में देर तक रिपोर्ट ना लिखे जाने से नाराज परिजनों ने लाश रखकर चक्का जाम किया। इस लोगों को जिला अस्पताल में लेकर इनने कहा कि हमारे भजी देवर बगयरा को लोगा किया आ रहे हो बोले कर ले तुमारा पैसा आवास का निकल ला है और फिर इसके बाद में वहां से विजी में गाडी में लास लेकर आ गई हमें यहां पर हमारा घर हमनों आया उनक बहतीजा बोला करना चलो तुमारा भाईया बोला रहे हैं हम वहां पर गए तो हमारा भाईया हमको गाड़ी में मारा होगा पड़ा था मरतक के परिजनों का आरोप है कि जतारा एस डियम सौरब सौन बड़े ने उनके साथ अबजरता और गाली गदोंच की जिससे माहौल बगड़ गया इसके साथ ही पुलिस की सकती का उप्यो किया गया जिससे परिजनों को लास चाड़क पर ही छोड़ कर भागना पड़ा लेकिन मामले की गंबीता को देखती हुए पुलिस में समझदारी से काम लिया और मरतक के परिजनों को घर से बुला कर बगड़ा थाने ले आई तब रात लगबग बारा बज़े आरूपी राजे सोनी और अशुक सोनी के खिलाफ धारा 304 चौटिस के तहट मामला पंजीवत किया गया एक तौरान रात नौ बज़े से बारा बज़े से बारा बज़े तक मुख सड़स पर चक्का जाम होता रहा नदीकरण के लोग हैं कुछ लोग थे एक असोप सोनी राज़स सोनी के गरत मकान में एक खुनी केवट काम करने के लिए सुबए उससे घसे उला ले गयते बाद में उसको उनना बताया कि ये सज्जा उटके गर गया है उससे गर गया है लेकि इनका पूरा समावना इनकी संदेव एक की आया कि नोंने उससे पैसे फिल इनका से उसको ना दिया है इस पर से इसके खाया गया है इसकी पुलिस ना की जा रही है बिर समत कर वे पिला सिवनी के लखनादौन में पुलिस अधिक्षक कुमार पृतिक के निर्देश पर पुलिस ने चोरी करने वाले गुरूफ को पकड़ा है लखनादौन पुलिस द्वारा पकड़े गए पांच आरोपियों से बारी किसे पूश्टाश करने पर बताया गया कि वो दिन में पहारी के पीछे कुछ संदिक दिलोग बैटकर पैसों एवं जिवरातों का आपस में बटवारा कर रहे हैं जिसकी सूचना पर संग्यान लेते हुए थाना प्रभारी ने टीम के साथ अतकाल पहुचकर घिरबंदी की और मौके से पांच लोगों को सूना चांदी के जिवर जिवरात एवं नगदी रुपे के साथ ग्रफतार कर लिया एस्ट्योपी अर्विन शिवास्तव ने बताये कि चोरी करने वाले आरूपियों के पास से कुल 3,90,000 रुपे के सूना चांदी के जिवरात एवं नगद प्राप्थ हुए हैं जहां उनको जाके फाना प्रोहरी लखनदाउन के दौरा उनके स्टाप के दौरा उनको पकड़ा गया थाने लाया गया थाने में जो पूस्ताइश की गई तो पता चला यह पांच आरूपी जो की एक रायसें जिले का है और चार नर्सिंग को जिले के पांच लोगों ने म सूचना जैसे प्राप्त हुई तो उठाना प्रफारी घंसोर को बुलाए गया मोके पे हैं पर यह आरूपी रायसें और नर्सिंग फुर्जिले के हैं जो घुम घुम कर कबार बीनते हुए चोरी की घटनाओं को अंजाम देते थे इन चोरों पर पहले से ही चोरी की कई घटनाओं को अंजाम देने का आरूप है और इनके खिलाफ न्याले में मुकद में भी चल रहे हैं इन चोरों से कडाई से पूछता जारी है जिसके चलते और भी खुला से होने की उमीद है इस से पहरे राजिस्तरी सुगम संगीत प्रतियोगता का आवजन भी किया गया इसमें चैनीत प्रतिवावान कलाकारों ने अपनी प्रस्तुती दी मध्यपदेश संस्कृती विवाग के उत्कृष्ठिता और स्रजन को राश्ट्री इस्तर पर सम्मानित करने की अपनी परंप्रा के अनुसार क्रम में सुगम संगीत के शेतर में राश्ट्री लता मंगेश कर सम्मान की स्थापना की सम्मान के अंतरगत सम्मानित कलाकार को दो लाक रुपए और तशस्ती पट्टी का भेट की जाती है सुकम संगीत के शेतर में कलात्मक श्रेष्टता को तवसाहित करने की दिश्टी से 1984 में लाता मंगेश का सम्मान स्थापित किया गया यह सम्मान संगीत रचना और गायन के लिए दिया जाता है इस बार यह सम्मान ख्याती पाश गाय का सुमन कल्याणपुरम तथा संगीत निदेशा कुल्दी सिंग को दिया गया संगीत की स्वर लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ता जोपड़ी से महलों ता, ठेलों से मेलों ता, पकदंडियों से सड़कों ता, गाउं से शेहरों ता, व्यापार से उद्योगों ता, राज़्टीती से कूट मीती ता, दखन न्यूज, आपके हत्व आप देख रहे हैं, दखन न्यूज